भिंट से ग्वालियर आ रही भारत जोडो यात्रा में नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविन सिंग की मौजूदगी में पारशत के बेटे पर फाइरिंग की घटना से कॉंग्रेस ही सरकार से खासे नाराज हैं। कॉंग्रेस के नेताओं का कहना है कि ये सब सोची समझे शाजिस के तहत किया जा रहा है। कॉंग्रेस नेताओं का कहना है कि राउल गांधी की भारत जोडो यात्रा से सत्ताधारी भाजपा बुरी तरहा बौखला गई है। का कहना है कि ये घटना ठीक उसी दिन हुई है जिस दिन प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने इन दौर में आधिकारिक रूप से राहुल गांधी की भारत जोडो यात्रा को लेकर प्रेस कॉंफेंस को संभो दित किया। और पूरे कारिक्रम को सारजने किया। इससे सिर्फ सयोग नहीं माना जा सकता। कॉंग्रेस नेताओं ने आशंका जताई की राहुल गांधी की यात्रा जब मध्यप्रदेश में प्रवेश करेगी तो फार्तिय जंता पार्टी असमादिक तक्नों के माध्यम से यात्रा में व्याबधान उत्पन कर सकती है। दॉक्टर गोविन सीजी के नित्मत में गवालियर में निकाली जा रही भारत जोड़ों की उप्यात्रा के दौरान देशी कट्टा के साथ में की योग पकलाया है। वह घटना सीधी तोर पर इंगित कर रही है कि आदर्णी राहूर गांदी जी की यात्रा से और उसके मद्द प्रदेश में प्रवेश के पहले भारती जंता पार्टी हीन हद कंडों पर उतर आई है। और हमें आशंका है जो हमारा इंटिलीजेंस का इंपूट में मिल रहा है वो संकेच दे रहा है कि घवराई हुई वह सरकार जो पैसों के दम पर कमलनाजी को अबदस्त कर खरीदी हुई सरकार है वो जाने की बेला में है। राउल गांदी जी और कमलनाजी दोनों के नेत्रत से वो आशंकित है कि हमारे बिदाई के खर्ण निकट है और यही कारण है कि वो विग्ण पैदा कर सकती है और यदि कोई ऐसी स्थिती पैदा होती है तो उसके जवाबदार माननी शिवराज सिंग जी चौहान देश के ग कर रहे हैं और जिस तरह और यहीदा नेता प्रतिपक्षित गुविंज सिंग ने कहा कि प्रदेश सरकार की जिम्मिदारी है कि वो प्रदेश में कारूण विवस्था उस्थापित करे और किसी भी सफर्वजनिक कारिकरम में आसामाजिक तत्मों का प्रवेश्ट ना होने लेकिन जिस तरह से बयान भाजबा सरकार के मंत्री दे रहे हैं उससे ऐसा लगता है कि वो कानून विवस्था बनाने के बजाए कानून विवस्था बिगाडने का इरादा रखते हैं नेताओं ने कहा कि राहुल गांधी भारत के इतिहास की सबसे लंबी पदियात्रा निकाल रहे हैं और इससे पूरे देश में एक नया जूश है मद्धिपदेश में भी यात्रा 350 किलो मीटर से अधिक का सफर तै करेगी इतरान राहुल गांधी बाबा महाकाल के दर्शन करेंगे राहुल गांधी सम्विधान निर्माता बाबा साहिब अमबेटकर और आदिवासी समाज के महनाया का टंट्या भील की जनरिस्थालीब पर भी जाएंगे बेहुमकारिश्वर में भी दर्शन करेंगे राहुल गांधी के इस तरहां के सार्जनिक कारेकरमों को देखते हुए मद्धिप्रदेश सरकार को तुरंट एक बयान जारी करके यह सपष्ट करना चाहिए कि राहुल गांधी की यात्रा को परियाप्त सुरक्षाउपलद उनको चरमरा चुकी है हमें संका है कि राहुल गांधी की यात्रा में कोई भी उत्पाद कर सकता है किसी प्रकार की घड़ना कर सकता है उनकी सुरक्षा में चूप नहो इस प्रकार मैं सासन से मुक्वंदी से अपीर करता हूँ अगर कोई घड़ना अगर राहुल गांधी क कॉंग्रेस नेताओं ने कहा कि कॉंग्रेस के कारेकरताओं को पूरी तरहां से सजक रहना चाहिए और अपनी तरफ से इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि भाजपा राहूल गांधी की यात्रा के दौरान कोई शर्यंत या शरारत ना कर सके उन्होंने मुखेबंते शिवरा सिंग चौहान से मांग की कि वे अपने पत के ताइपब का इमानदारी से में वहां करते हुए यात्रा के लिए परियाप्त सुरक्षा इंतिजाम करें भाव रहे तो ऐसे समय में अगर कोई विप्पिर घटना होती है तो इससे बहुत खराब संदेज जाएगा मत्यप्रदेश की प्रती मेरा विशेश आग रहे है माने मुख्यमंत्री जी से माने ग्रह मंत्री जी से कि जब राहूल गांधी जी प्रवेश करेंगे 20 तारीक मत मुख्यमंत्री में लगबक दो हफ़तों के लिए उनकी यात्रा मत्री प्रदेश में रहेगी ऐसे समय पर जम्यदारी बनती है प्रदेश सरकार की हर्विक्ति की के माहौल मंत्री प्रदेश में उस समय सकरात्मक रहे आप देख रहे हैं दखल न्यूज